कहिए कैसे हैं आप? क्या ना करें कि पति खुश रहे। देखिए, हर वाइफ ये चाहती है कि उसकी जो मैरिड लाइफ है ना वो बहुत खुशहाल हो, उसके पति उससे खूब खुश रहें। पर कई बार जाने अनजाने वो कुछ ऐसी बातें कर जाती है जिसकी वजह से पति खुश होने की बजाय उससे दूर होते चले जाते हैं। अब क्या है वो बातें, क्या ना करें कि पति खुश रहे, इसी बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ नौ बातें। सबसे पहली बात, पति से ज़्यादा किसी और को प्रायोरिटी देनी बंद कर दें। मतलब टॉप प्रायोरिटी कौन होना चाहिए? हमारे पति, हमारे हस्बैंड होने चाहिए। उसके अलावा कोई हमारे रिश्तेदारी में है, कोई फ्रेंड सर्कल में है, कोई ऑफिस में काम कर रहा है, किसी को कोई प्रायोरिटी नहीं देनी। टॉप मोस्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए हमारे हस्बैंड। हाँ, पति से ज़्यादा अगर किसी को अहमियत देनी है तो उनको देनी है पति जिनको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, उनकी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। अब जैसे कि एक हस्बैंड है, वो अपने पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, तो अगर वाइफ उनको भी, मतलब हस्बैंड से ज़्यादा ही सही, उनको प्रायोरिटी देगी, उनको प्राथमिकता देगी, तो हस्बैंड को खुशी मिलेगी। हम यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, पति खुश रहे। और देखिए, जहाँ तक प्रायोरिटी की बात है ना, अपने बच्चों को भी इतनी प्रायोरिटी नहीं देनी जितनी हस्बैंड को देनी है। सुनने में अजीब लग रही है ना, पर सही है ये बात। देखिए क्या होता है कि जैसे मैरिज के बाद जब वाइफ मदर बन जाती है ना, तो वो जो अपना वाइफ वाला रोल है ना वो थोड़ा सा नेग्लेक्ट करने लगती है। मतलब पूरा फोकस उसका मदर पे चला जाता है कि भाई मदर का रोल मैंने अच्छे से निभाना है। पर इसके पीछे भी रीज़न है, अगर वो हस्बैंड की केयर करती रहेगी, मतलब हस्बैंड को पूरी की पूरी इम्पोर्टेंस देगी, प्रायोरिटी देगी, तो उससे क्या होगा, हस्बैंड खुश रहेंगे। हस्बैंड खुश रहेंगे तो वाइफ खुद खुश रहेगी, वाइफ खुश रहेगी तो उनका जो परिवार है वो खुशहाल रहेगा। और ये जब परिवार खुशहाल होता है ना, यकीन मानिए, यकीन मानिए, मैं हंड्रेड परसेंट सच बात कह रही हूँ, बच्चों के लिए एक तरह से ये ब्लेसिंग्स होती है। कहाँ चौबीस घंटे लड़ते रहेंगे, तू तू मैं मैं करते रहेंगे, मतलब गलत अनशन बोलते रहेंगे, बच्चों के ऊपर कितना नेगेटिव असर पड़ता है। ये जो लड़ाई झगड़ा है ना, बच्चों के लिए एक तरह से कर्ज है। और जहां आप मिलके रह रहे हैं, आप एक एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं, बच्चों के लिए ये ब्लेसिंग्स है। समझ रहे हैं आप इस बात को? इसलिए ज़रूरी क्या है कि जो सबसे टॉप मोस्ट हमारी जो प्रायोरिटी है ना, टॉप मोस्ट प्रायोरिटी हस्बैंड होनी चाहिए। अब आती है दूसरी बात, हर समय नेगेटिव मोड में रहना। नेगेटिव मोड में रहना बंद कर दें। हर समय मतलब जैसे होता है ना, माथे पे बल रहते हैं, मुंह बना रहता है, शिकायती मोड में रहती हैं हर समय। अच्छा, खुद को कोसती रहेंगी, कभी दूसरों को कोसती रहेंगी, कभी ताने मारती रहेंगी, मतलब बात बात पर हस्बैंड को ताने मारती रहेंगी। खुश तो रह ही नहीं सकती ना, मतलब स्माइल तो रहती नहीं है चेहरे पे। देखिए आप एक काम कीजिए, आप ना शीशे के आगे एक बार खड़े हो जाइए, ठीक है, वहां पर अपने दो फेसेस बनाइए, एक तो स्माइलिंग फेस, अच्छी तरह से देखिए, मतलब आजू बाजू से कि हाँ मैं कैसी लग रही हूँ, और एक चेहरे पे माथे पे बल, चेहरे पे गुस्सा, तो कौन सी अच्छी लगेगी आपको? मैं यकीन से कह रही हूँ कि आपका जो स्माइलिंग फेस है ना वो बहुत खूबसूरत लगेगा, बहुत खूबसूरत लगेगा। तो कीजिए ना आप, क्यों माथे पे बल डाल के रखती हैं, क्यों परेशान परेशान सी रहती हैं? तो नेगेटिव मोड से निकलकर, इस सीरियस मोड से निकल के ना आ जाइए स्माइलिंग मोड में। पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, देखिए कितना अच्छा लगेगा, कितना अच्छा लगेगा। अब आती है तीसरी बात, दूसरों के सामने पति का मजाक उड़ाना, पति की बुराई करना बंद कर दें। बहुत शिकायत रहती है अपने हस्बैंड से, कभी उनकी लुक्स को लेकर, कभी उनकी हैबिट्स को लेकर, बहुत ज़्यादा शिकायत रहती है। देखिए एक बात आप बहुत अच्छी तरह से समझ लें, क्या कि परफेक्ट तो कोई नहीं होता, आप भी परफेक्ट नहीं है, आपके हस्बैंड भी परफेक्ट नहीं है, और जिनको लेकर जिनसे आप कंपेयर कर रही हैं ना वो भी परफेक्ट नहीं है। देखिए कहीं ना कहीं प्लस माइनस पॉइंट तो सभी में होते हैं। तो इस तरह से मजाक उड़ाना, बुराई करना तो बिल्कुल बंद कर दीजिए। ये जो आप इस तरह से कर रही है ना, ये पता क्या है, एक तरह से उनकी डिसरिस्पेक्ट है, उनका अनादर है। ये ये तो बहुत गलत बात है। इस तरह से करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं मैं नहीं करती, मैं मजाक नहीं उड़ाती, बुराई नहीं करती, हमारे एक रिश्तेदार हैं वो उड़ाते हैं, या हमारे एक फ्रेंड सर्कल में है वो उड़ाता है, या हमारे पड़ोसी हैं वो उड़ाते हैं, मतलब वो बुराइयां करते हैं, वो इस तरह से कहते हैं, मैं नहीं करती, तो उनके साथ उठना बैठना बंद कर दीजिए। कैसे लोग हैं वो, या कैसे सुन सकती हैं आप अपने पति की बुराई, अपने पति का मजाक उड़ाना? बिल्कुल ऐसे लोगों को तो निकाल देना चाहिए अपनी लाइफ से बाहर, मत रखिए उनसे कोई संपर्क। तो करना क्या है, उनको रिस्पेक्ट दीजिए, उनसे आराम से बहुत प्यार से बात कीजिए, और जो उनके प्लस पॉइंट है, देखिए जैसे प्लस माइनस पॉइंट हर एक में होते हैं, तो बजाय माइनस पॉइंट बताने के लोगों को आप प्लस पॉइंट देखिए और वो डिस्कस कीजिए, वो शेयर कीजिए। जैसे कि एक लेडी बता रही है, आप पता है मेरे ना जैसे सिर में दर्द हो गया था और हस्बैंड ने सुबह सुबह दो बजे के करीब मेरी आंख खुली, बहुत तेज़ दर्द था, इन्होंने उठ के दवाई दी और कितनी बार मेरा हालचाल पूछा। एक बार तो ये भी बोला कि मैं चाय बना के ले आता हूँ। कितने केयरिंग हैं ये, बहुत ख्याल रखते हैं। ऑफिस जाने के बाद भी ऑफिस से इनके फ़ोन आते रहे कि अब कैसी तबीयत है, अब कैसी तबीयत है। मतलब जो भी उनके जो भी उनके प्लस पॉइंट है वो बताइए, अच्छा लगेगा उनको, उनको अप्रिशिएट कीजिए, खुशी होगी उनको। इसी बारे में तो आज मैं बात कर रही हूँ ना कि क्या ना करें हम। ये जो बुराइयां करते हैं, मजाक उड़ाते हैं, ये करने की बजाय उनको रिस्पेक्ट देनी है। अब आती है चौथी बात, पति को बच्चे की तरह ट्रीट करना बंद कर दें। बहुत बार होता है, बहुत बार होता है, मतलब हर बात में टोका टाकी करना, मीन मेक निकालना, ये गलत है, ये क्या कर दिया, इसको ऐसे नहीं करना था, आपको तो कुछ भी समझ नहीं है, आपको तो कुछ भी पता नहीं है। मतलब बिल्कुल जैसे एक मदर की रोल में आ जाती हैं आप, मदर के मोड में आ जाती हैं। और हर बात पर इस तरह से करना, हर बात पर, अरे आप वाइफ हैं, उसी में आपकी भूमिका सही है। आप वाइफ हैं, वाइफ बनकर उनकी फीलिंग्स को समझिए और फिर उस हिसाब से एक्ट भी कीजिए, उनको खुशी मिलेगी, उनको अच्छा लगेगा, एज ए मदर नहीं। अब आती है पांचवी बात, बिना पति की नॉलेज के, बिना उनसे सलाह लिए कोई इम्पॉर्टेंट डिसीजन लेना बंद कर दे। बहुत बार होता है ऐसे, मतलब उनकी तो कोई वैल्यू नहीं समझती ना, फिर उनको किस लिए बताना है, हम खुद ही कर लेंगे, किस लिए, मतलब ये सोच होती है, ये सोच ये नहीं होनी चाहिए। जैसे कि एक वाइफ है, उसने अपने पेरेंट्स के घर जाना है, बुकिंग करा दी टिकट की, ट्रेन की ना, तीन दिन की टिकट की बुकिंग करा दी। बुकिंग कराने के बाद बता रही है वो कि मैं तो तीन दिन के लिए मायके जा रही हूँ और ये मैंने टिकट बुक करा ली। अच्छा नहीं लगता, आप पहले बताइए ना। अब जैसे कि एक फ्रेंड है, उसका बर्थडे है, तो वो क्या कर रही है कि उसने ना थाउजेंड रुपीज़ का उसको गिफ्ट दिया खरीद के, गिफ्ट ले आई, गिफ्ट उसको दे दिया, उसके बाद हस्बैंड को बता रही है कि भाई उसका बर्थडे था और मैंने उसको ये गिफ्ट दिया। पहले क्यों नहीं बता रहे? देखिए मतलब उनकी थोड़ी सी ना वैल्यू कीजिए, उनकी कदर कीजिए। आपको क्या लगता है वो मना कर देंगे? आप पहले डिस्कस कीजिए कि भाई ऐसे ऐसे उसका बर्थडे है, आप बताओ क्या दूं मैं, उनको बहुत अच्छा लगेगा, उनको खुशी मिलेगी कि देखो हमें इतनी ट्यूनिंग है, हम एक दूसरे को इतना समझते हैं, पूछ के कर रहे हैं। मायके जाना है जाएं, बिल्कुल जाएं, पर बता तो देना कि भाई मैं ऐसी, मेरा मन हो रहा है उन, उनसे मिलने का, मैं क्या प्लान बना लूँ जाने का दो तीन दिन का, आपको दिक्कत तो नहीं होगी, खुशी होगी उनको। एकदम से इस चीज़ में सरप्राइज थोड़ा देना है कि वो बिल्कुल सरप्राइज ही हो जाए, उनका मन उदास हो जाएगा, दिल टूट जाएगा उनका, अच्छा नहीं लगता। देखिए बातें ये कोई लंबी चौड़ी नहीं है, छोटी छोटी सी बातें हैं, बस इन्हीं को समझना है, ये नहीं करनी। अब आती है छठी बात, पति को अवॉइड करना, उनसे दूर दूर रहना बंद कर दें। बहुत बार होता है, बहुत बार होता है, जैसे पति आए हैं ऑफिस से या चलो बैठे हैं बातें कर रहे हैं, तो वो भी बोल रहे हैं कि हाँ तुम भी बैठो, अपन बैठ के आराम से गपशप मारते हैं, तो नहीं मेरे को तो किचन में काम है, मतलब एक्सक्यूज़ लगा के उठ जाएंगी, किचन में काम है, बच्चों को पढ़ाना है, अरे इतने सारा कपड़े धोने हैं, अभी तो मैं बैठने की फुर्सत नहीं है, बहाना बना के उठ जाएंगी। या अगर पास भी आएंगी ना तो कोई कंडीशन रख देंगी, कोई डिमांड रख देंगी। तो ये तो सही नहीं है ना कि अगर आप ऐसे करोगे तो मैं ये करूंगी, मतलब इस तरह की कोई भी डिमांड रख देंगी। प्यार क्या डिमांड पे चलता है? निस्वार्थ प्रेम होता है असली प्रेम, जहां पे कोई कंडीशन ना हो, अनकंडीशनल लव होना चाहिए। और ये क्या मतलब एक तरफ आप अवॉइड कर रही हैं या चलो पास आ रही हैं तो आप कोई ना कोई डिमांड रख रही हैं, ये तो बिल्कुल ही गलत है। अगर आप इस तरह से करेंगी ना तो जो मैरिड लाइफ में एक स्पार्क होता है, एक चार्म होता है ना, वो खत्म हो जाएगा।
इस तरह से नहीं करना। यही तो मैं समझा रही हूँ कि आप बैठिए, पास बैठिए, बातें कीजिए और इवन आप खुद को भी सजा संवार के रखिए ना, खुद को भी अच्छे, मतलब अच्छी लगनी चाहिए आपकी अपीयरेंस, आप देखने में अच्छी लगे। और जहाँ तक बात है अपनी हेल्थ की, अपनी सेहत का भी ख्याल रखिए। भाई सारा दिन टाइम नहीं मिलता, सेहत में जैसे सांस फूले रहते हैं, शरीर थका थका रहता है, तो आप ध्यान दीजिए उस पर, नहीं तो फिर बिल्कुल डल बोरिंग होती जाएगी लाइफ। और उससे क्या है, फिर हम अवॉइड करने लगेंगे, हम खिंचे खिंचे रहेंगे, हम हमारा मन ही नहीं करेगा हस्बैंड के साथ बैठने का, उनसे बात करने का। तो ये चीज़ नहीं करनी और अपनी मतलब अपीयरेंस को लेकर, अपनी लुक्स को लेकर और अपनी हेल्थ को लेकर इसका भी ख्याल रखिए। फिर देखिएगा कितना फ़र्क पड़ेगा। एक जो इस मैरिड लाइफ में जो स्पार्क है, जो चार्म है, वो लौट के आएगा। फिर बहाने बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर कोई कंडीशन रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आता है सातवां पॉइंट, पति को हर समय डोमिनेट करना बंद कर दें। मतलब जैसे बॉस होता है ना, भाई मैं बॉस हूँ, अपनी चला रही हूँ मैं, तो मेरी सुनो, मैं ही सही हूँ, मैं ही ठीक हूँ और मैं हमेशा ही ठीक रहती हूँ। ये चीज़ जो होती है ना, ये अच्छी नहीं लगती। मतलब आप ये चीज़ इमेजिन कीजिए कि हस्बैंड ऐसे कर रहे हैं आपके ऊपर, बिल्कुल बॉसीपना झाड़ रहे हैं कि मैं बॉस हूँ, मेरी सुनो, मैं ही ठीक हूँ, सुन नहीं रहे हैं, जब भी बात कर रहे हैं मतलब ऐसे तुनक के चिल्ला के पढ़ रहे हैं, तो कैसा लगेगा? नहीं अच्छा लगेगा ना। तो उनको भी नहीं अच्छा लग रहा। इस तरह से नहीं करना, यही कह रही हूँ मैं। ये जो चीज़ है ना कि मैं ही सही हूँ, मैं ही ठीक हूँ, मैं तो कभी गलत नहीं होती, और अपनी गलती हो गई तो सॉरी तो फील करना ही नहीं। और अगर हस्बैंड ने गलती कर दी, कोई बात ऐसी हो गई कि उनसे कुछ गलती हो गई, करो सॉरी फील। जब तक नहीं करोगे मैं बात नहीं करूंगी आपसे, सॉरी फील आपको करना ही चाहिए। तो ये चीज़ें जो है ना, ये नहीं करनी। अपनी बात मनवाएंगी कि भाई मेरी बात मानो, मतलब पूरी तरह से हस्बैंड के ऊपर हावी हो जाएंगी, या सामान की लंबी चौड़ी सी लिस्ट दे देंगी कि ये करना है, ये करना है, मतलब सुबह होते सारी जैसे बहुत सारे कामों की लिस्ट पकड़ा दी और बार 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 रिमाइंड करा रही है, ये हुआ कि नहीं, ये किया कि नहीं, आप तो कुछ नहीं करते, मतलब इस तरह से ये जो चीज़ें हैं ना, स्ट्रेस दे रहे हैं हम, एक तरह से हस्बैंड को स्ट्रेस दे रहे हैं। देखिए काम जो है वो अगर प्रॉपर मैनेज करके किए जाए, प्रायोरिटी वाइज किए जाए, भाई किस चीज़ की आज ज़्यादा ज़रूरत है, क्या ज़्यादा ज़रूरी काम है, तो तो ठीक बात है, उस हिसाब से आप बात कर सकते हैं। पर प्रेशर डालना, बार बार फ़ोन करना, इस बारे में बार बार बात करना, ये आपने नहीं किया अब तक, ये नहीं किया, तो ये अच्छा नहीं लगता, ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इसलिए ये चीज़ नहीं करनी। इसकी बजाय हम्बल बनिए, आराम से बात कीजिए और पूछिए, वजह पूछिए, चलो हम मिलके करते हैं, मतलब अपनी अपनी जिम्मेदारी बांट लें, बहुत फर्क पड़ेगा, उससे खुशी मिलेगी। और जहां सॉरी बोलने वाली बात है, बोल दीजिए, भाई मैंने अपनी ज़िंदगी कुछ इस तरह से आसान कर ली, कभी माफ़ कर दिया, कभी माफ़ी मांग ली, इसमें कोई बहुत बड़ा इशू थोड़ी ना है।
देखिए, कुछ रिश्ते हैं इसलिए चुप है और कुछ चुप है इसलिए रिश्ते हैं। इस बात की गहराई को ज़रूर समझिएगा। अब आता है एट्थ पॉइंट, पति से ओवर एक्सपेक्टेशंस रखना बंद कर दें। जैसे एक वाइफ कह रही है कि मेरे जीजा जी ने मेरी दीदी को जैसे हार दिया था ना मैरिज एनिवर्सरी पे, ऐसे आप भी मुझे दोगे। पता है कि हमारी घर की फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी नहीं है, उनकी बहुत अच्छी है, वो दे सकते हैं और उन्होंने दिया, हमारे यहाँ की ऐसी नहीं है, फिर भी ओवर एक्सपेक्टेशंस है ना कि ये तो दो देनी चाहिए आपको, उन्होंने भी दी थी आप भी दो। फिर कई बार क्या होता है, हस्बैंड है जैसे फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि ना ये जैसे माइंड रीडर समझ लेते हैं, भाई हस्बैंड हैं ये तो इनको तो पता ही होना चाहिए, है ना, और मेरे दिल की बात तो समझ आनी चाहिए। जैसे कहीं मार्केट में गए, कोई जैसे साड़ीज देखी, एक साड़ी बहुत पसंद आ गई, अच्छा खुद तो बोला नहीं वाइफ ने कि ये साड़ी मुझे पसंद आ गई, घर आ गए वापस, मतलब बिना साड़ी खरीदे घर आके वो बोल रही है कि भाई आपको क्या पता नहीं लगा था, क्या पता नहीं लगा था? हस्बैंड ने पूछा कि वो साड़ी मुझे पसंद आई थी। अरे बोलना चाहिए था, जब गए थे दुकान पर तो कहते कि नहीं आपको तो समझ जाना चाहिए था। समझ कैसे जाएगा वो, बोलना तो चाहिए ना कि ये चीज़ मुझे पसंद है, क्या हम इसको ले लें क्या, ये कलर बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। तो ये जो माइंड रीडर समझ लेती है ना हस्बैंड को कि भाई ये तो समझ जाएंगे मेरे दिल की बात, इस तरह से नहीं करना चाहिए। करना क्या है, कम्युनिकेट करना है, बातचीत करनी है, खुल के बात करनी है। ये जब बातचीत करेंगे ना हम आपस में तो हम एक दूसरे से खुलेंगे और खुलेंगे इससे ना इंटीमेसी बढ़ती है। तो बहुत ज़रूरी है कम्युनिकेशन, इस रिश्ते में कम्युनिकेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने दिल की बात, जो भी हमारे मन में फीलिंग चल रही है उसको शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे मन ही मन कुछ नहीं सोच लेना, जो कि हम अक्सर कर जाते हैं। अब आती है नौवीं बात, ऐसा कोई भी काम जिससे पति के मन में शक पैदा हो वो करना बंद कर दें। ऑनेस्ट रहें इस रिश्ते में, बिल्कुल सेंट परसेंट, हंड्रेड परसेंट ऑनेस्ट रहना है। क्या कर रहे हैं हम, किसी से फ्लर्ट कर रहे हैं, किसी से कोई, जैसे कि मान लीजिए सोशल मीडिया पे कोई फेसबुक पे ही है तो उससे ना खूब बातें करते हैं, खूब चैटिंग करते हैं, मिलने भी जाते हैं उससे, घर के बाहर भी जाते हैं मिलने, फ़ोन पे तो खैर बात करते ही हैं। और हस्बैंड जब पूछते हैं, कोई बात करते हैं, जैसे कि मिलने चले गए किसी से, है ना, घर से बाहर लॉक लगा के, हस्बैंड ने किसी काम से किसी को घर पे भेजा, घर पे लॉक लगा हुआ था, नहीं मैं तो घर पे ही थी, साफ साफ झूठ बोल दिया। अच्छा हस्बैंड फ़ोन कर रहे हैं कि फ़ोन बिजी आ रहा है, फ़ोन बिजी आ रहा है, एक घंटे से फ़ोन बिजी आ रहा है, नहीं फ़ोन तो फ्री था, हो सकता है कोई नेटवर्क प्रॉब्लम होगी, मतलब खूब खुला झूठ। और कर क्या रही हैं, खुद गलत काम कर रही हैं, खुद किसी से बात कर रही हैं, किसी के साथ इन्वॉल्व है।
तो ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करनी, ये चीज़ बहुत बहुत और बहुत गलत है। आपकी शादी हुई है, है ना, अब आप वाइफ हैं, अब आपकी फैमिली है, तो ये चीज़ तो बिल्कुल भी नहीं करनी। और इसकी वजह से क्या होता है, झूठ बोला जाता है, फिर डिफरेंसेस आने शुरू हो जाते हैं, मन में शक पैदा होते हैं। तो करना क्या है, देखिए भरोसा, विश्वास टूटना नहीं चाहिए, बना के रखिए। आप ट्रांसपेरेंट रहिए ना, क्यों क्यों बोलना पड़े झूठ, क्यों बार बार झूठ बोलना पड़े, क्यों कुछ बार बार गलत बोलना पड़े। ट्रांसपेरेंसी रखिए रिश्ते में, बहुत फर्क पड़ेगा, मतलब खुश रहेंगे आपके हस्बैंड। और कहाँ आप इतने गलत काम में उलझ गई, ये तो बिल्कुल ही गलत है। देखिए अगर दीवार में दरार आती है ना तो दीवार गिर जाती है, और रिश्ते में अगर दरार आती है ना तो दीवारें खड़ी हो जाती हैं। चाहती हैं आप दीवारें खड़ी करना? अच्छा लगेगा आपको जब दीवारें खड़ी हो जाएंगी आपके और आपके हस्बैंड के बीच में? बताएं मुझे। तो रहिए ऑनेस्ट, रहिए लॉयल। तो देखिए ये तो थी नौ बातें। वैसे आप बताएं आप क्या सोचती हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो एक बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।